आप देख रहे हैं अन्होनी अन्होनी में आज की कहानी हमारे साथ शेर की है टिंगो जी ने तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की ओर गाउं के चौक पर बैठ कर अभी मैं और मेरा भाई गाउं की दो चार दोस्तों से बाते करही रहे थें की तभी गाउं के एक दोस्त बिरजू ने कहा भाई अब घर चलते हैं अंधेरा भी हो गया है अंधेरा होने के बाद घर से बाहर रहना ठीक नहीं होगा बिर्जू की बात सुनकर गाउं के बागी दोस्त भी घर जाने के लिए उठ खड़े हुएं उनको इस तरह करता देख और घर जाता देख मैंने बिर्जू से कहा क्या बात है बिर्जू आज तू इतना जल्दी घर जाने के लिए क्यों बोल रहा है पहले तो हम लोग काफी देर तक यहां बैटकर बाते करते थे और गाउं के बाहर आजकल रात को रहना ठीक क्यों नहीं है इस पर बिर्जू ने कहा भाई तू आज ही शहर से गाउं आया है गाउं में आजकल क्या क्या हो रहा है तुझे क्या पता इतना बोलकर बिर्जू बोलता हुआ चुप हो गया उसके चुप होते ही हम दोनों भाई एकदम से उसका चेहरा देखने लगें कुछ देर तो बिर्जू एकदम चुप सा था फिर अपनी चुपी तोड़ते हुए बोला आजकल गाउं का महौल एकदम ठीक नहीं है गाउं के काफी लोग रात के वक्त मर रहे है मगर मौत भी अजीब अजीब तरह से कोई नदी में डूप कर मर रहा है तो कोई जिन्दा लास जल कर मगर सबसे तो एक बात समान है कि सभी लाशें अगली सुबा गाउं के चौक पर ही मिलती है इसलिए हम सभी अब रात के वक्त घर से बाहर नहीं निकलते है पर तुम दोनों भाई रात के वक्त कुछ भी हो जाए घर से बाहर मत निकलना जिस पर मैंने बिर्जू से कहा क्यों ऐसा क्यों हो रहा है गाउं में मेरी बात सुनने के बाद बिर्जू ने जवाब दिया आज से तीन में पहले हमारे गाउं में भानुका का रहा करते थे तो भी भानुका का को जानता ही होगा इस बार भानुका का खेत में काफी अधिक फसल हो गये थे मगर गाउं में भानु काका कुछ दुश्मन भी थें जिनको ये बात अच्छा नहीं लगा पर एक रात उन्होंने भानु काका के खेत में फसल समय ताग लगा दी जिससे उनकी सारे फसलें जलकर राक हो गए इस सदमे ने भानु काका को अंदर टक ठेस पहुँचाया और उन्होंने आत्महत्या कर ली और उसी के बाद से गाउं में ये सब शुरू हो गया मौत का खेल बिर्जू की बात खत्म होते ही बिर्जू अपने घर की ओर चलता बना बिर्जू के साथ साथ बाकी गाउं के लड़के भी अपने घर की ओर चलते बने मगर मैं और मेरा भाई इन सब बातों को नहीं मानते थें और हमें ना तो भूत प्रेट से डर लगता था क्योंकि हमने आज तक भूत प्रेट को देखा नहीं था इस पर मैंने अपने भाई से कहा चल यार मोहन काका के चाय की दुकान पर चाय पी कर आते हैं और इतना बोल कर हम दोनों भाई गाउं से बाहर जाने वाले रास्ते की और मोहन काका के चाय की दुकान की तरफ आगे बढ़ने लगें हमारे गाउं से मोहन काका की चाय की दुकान बस कुछी दूरी पर थी तो करीब 10 मिनिट पैदल चलने के बाद हम मोहन काका की चाय की दुकान के पास पहुँच जैं तो वहाँ पहुँच कर मैंने देखा कि मोहन काका की चाय की दुकान बंद है और साथ ही साथ सभी दुकाने बंद हैं मानो काउं में मातम सा छा गया हो दुकान बंद पाकर हम दोनों भाई वापस करकी तरफ आगे वड़ने लगें अब रात लगबग लगबग हो ही गई थी जिस कारण रास्ता पूरी तरह से सूंसान और अंधेरे में डूबा हुआ था रास्ते पर दूर दूर तक हम दोनों भाईयों के अलावा इंसान तो दूर कोई परिंदा तलग भी दिखाई नहीं पड़ रहा था साथ ही साथ सननाटे ने तो पूरे रास्ते को इस कदर घेर रखा था कि हमारे पैदल जनने की आवास काफी तेच सुनाई पड़ रही थी अभी हम आगे बढ़ ही रहे थें कि तभी अचानक मेरा भाई किसी चीट से टकरा कर जमीन पर गिर गया अचानक भाई को गिरता देख मैंने अपने भाई को उठाया मगर मेरा भाई आकर गिरा तो गिरा किस चीट से टकरा कर ये देखने के लिए मैंने जैसे ही अपने जेब से मोबाईल फोन निकारा और फोन की फ्लेश लैट को जला कर जमीन पर देखा तो मैं एकदम से हका बक्का रह गया क्योंकि जमीन पर कुछ और नहीं बलकि इंसान की कटी हुई हाथे थी ये देखकर मैं एकदम से चौक गया अभी मैं चौक ही रहा था कि तभी एक कटी हुई हाथ मेरे भाई के पैर को पकड़ कर उसे खीचने लगी और खीचते हुए जंगल की ओर ले जाने लगी अपने भाई को इस तरह खीचता देख मैं दोड़ते हुए अपने भाई की तरफ बढ़ने लगा मगर वो हाथ मेरे भाई को इतनी तेजी से खीच रहा था कि मैं अपने भाई के पास पहुँच तक नहीं पा रहा था तब ही देखते ही देखते वो हाथ मेरे भाई को खीचता हुआ एक पेल के पास ले गया मैं भी भागता हुआ उस पेल के पास पहुँचा और जैसे ही मैं पेल के पास पहुँचा तो मैंने देखा कि वो कटे हुए हाथ अब पूरे शरीर में बदल रही है और वो शरीर किसी और का नहीं बलकि हमारे भानू काका का ही था ये देखकर मैं समझ गया कि ये आत्मा भानू काका की आत्मा है और अभी हम दोनों को माल डालेगी हम समझ गए थें कि आज हमारा मरना निश्चित है कि तभी वहाँ पर हमारे घरवाले पहुँच गए काफी सारे लोगों के साथ एक साथ आता देखकर भानु कागा की आत्म हवा में धुआ हो गई क्योंकि काफी रात तक जब हम घर नहीं पहुँचे थें तो हमारे घरवाले खोचते खोचते यहां तक आ गए अगर हमारे घरवाले नहीं आते तो शायद आज हम जिन्दा ना होते हैं तो इस तरह से उस रात हम दोनों भाईयों की जान बच गई अब हम भूत प्रित को मानते हैं और उनसे काफी डरते हैं तो दोस्तों ये थी आज की पहली कहानी आज की दूसरी कहानी मागे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे नए चैनल डार्क टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी जहां हर शाम साड़े साथ बजे नई वीडियो जाती हैं तो चलिए बढ़ते हैं आज की दूसरी कहानी की और मेरी कार काफी रफतार से उस रास्ते पर दोड़े जा रही थी कार चलाते वक्त जब मैंने खिड़की से बाहर देखा तो बाहर का नजारा देखकर मैंने अपने कार की रफतार और बढ़ा ली क्योंकि बाहर गुप अंधेरा चाया हुआ था और साथ ही रास्ते के किनारे लंबे पेल उस रास्ते को और भी ज्यादा भ्यानक बना रहे थे मैं जिस रास्ते पर आगे बढ़ रहा था वो दोनों दरफ से घने जंगलों से गिरा हुआ था मैं एक डॉक्टर हूँ तो इन सब भूत प्रेत की बातों पर विश्वास नहीं करता मगर ये सूनसान रास्ता साथ ही जंगल से आ रही तरह तरह की आवाजें मेरे मन में एक अलग डर का अनुभाव करा रही थी जिसे मैं अपने लवजों में बया नहीं कर सकता दरसल आज से कुछ दिन पहले ही मेरा ट्रांसफर शहर से काफी दूर भीमपुर नाम के एक गाउं में हुआ है एक दो दिन तो मुझे काफी तकलीफ हुई मगर समय के साथ मैं भी अब उस परिस्तिती में ढल चुका हूँ शहर हो या गाउं जहां भी गया मुझे वहां के लोग अच्छे ही मिलें ऐसा हो भी क्यों ना जिसके साथ जैसा वहवार करूँगा वो भी मेरे साथ वैसा ही वहवार करेगा रात हुया दिन अगर कोई मरीज तकलीफ में हो तो मैं उसे देखने कहीं भी चला जाता हूँ ऐसे ही आज मैं गाउं से 10 किलोमेटर दूर एक मरीज को देख कर वापस लोट रहा हूँ उसकी हालत काफी गंभीर थी और अगर मैं नहीं जाता तो शैद वो बच भी नहीं पाता खैर अभी मेरी कार रास्ते के सन्नाटे को चीरती हुई आगे बढ़ी ही रही थी कि तभी मुझे ऐसा लगा कि कोई मेरी कार के पिछले वाली सीट पर बैठा हुआ है क्योंकि मुझे किसी के जोर जोर से सांस लेने की आवाज साफ सुनाई पड़ रही थी मैं जट से पीछे मुडा तो पीछे वाली सीट पर कोई नहीं दिखा तो मैंने इसे अपने मन का वहम मान कर आगे बढ़ने लगा मगर पता नहीं क्यों अब मुझे इस रास्ते पर चलते हुए एक अजीब सी बेचैनी महसूस हो रही थी अभी भी मेरा घर यहां से साथ किलोमेटर दूर था कार चलाते वक्त मैंने जब अपनी निकाहे हाथ घड़ी की ओर घुमाई तो वक्त हो रहा था रात के दस बजे का अभी मेरी कार उस सोंसान रास्ते पर दौड़ी रही थी कि तभी पता नहीं मुझे और मेरी कार को किसी की नजर लग गई कि मेरी कार एकदम से जटका खाने लगी और दो-तिन जटकों में बंद पड़ गई कार को इस तरह से बंद होता देख मैं सहम गया मैंने दो-तिन बार कार इस्टार्ट करने की कोशिश की मगर कार इस्टार्ट होने का नाम ही नहीं ले रही थी जिसके बाद मैं कार से बाहर निकला और कार का बोनट खोल कर देखने लगा कार के बाहर निकलते ही मुझे कलकलाती ठंड का एहसास हुआ जितनी देर मैं कार के अंदर खिड़किया बंद करके था तो मुझे उतनी ठंड नहीं लग रही थी मगर बाहर आते ही ठंड ने मुझे उपर से लेकर नीचे तक हिला कर रख दिया अभी मैं कार चेक कर ही रहा था कि तभी मुझे एक आवाज सुनाई पड़ी डॉक्टर साब उस आवाज को सुनकर मैं चौक गया कि भला इतनी रात गए इस सूनसान रास्ते पर मुझे कौन पुकार रहा है फिर जब मैंने अपनी निगाहे उस आवाज की ओर घुमाई तो मुझे घने अंधेरे में एक पेड के नीचे एक आदमी खड़ा हुआ दिखा फिर भी मैंने उस आदमी को कोई जवाब नहीं दिया ये सोच कर कि वो कोई गलत आदमी तो नहीं है अभी मैं खड़ा ही था कि तभी उस आदमी ने दो बारा कहा डॉक्टर साब आप मेरे साथ चलिए मेरे पिताजी की तबित काफी खराब है उस आदमी के मुझे ये सुनकर मैंने मन ही मन में कहा मगर इस आदमी को कहां से पते चल गया कि मैं रात के वक्त इसी रास्ते से गुजरूँगा और क्या ये आदमी या खड़े होकर मेरा ही इंतिजार कर रहा था जिस पर मैंने उस आदमी से कहा क्या हुआ है आपके पिताजी को और कहा है वो जिस पर उस आदमी ने जवाब दिया पता नहीं डॉक्टर साब क्या हुआ है मगर उनकी हालत काफी खराब है अब मेरे साथ मैंने कहा चलो देखते हैं क्या हुआ है तुमारे पिताजी को इतना बोलकर मैं उस आदमी की तरफ चलता बना वो आदमी जंगलों के बीच एक कच्चे रास्ते से पता नहीं मुझे कहां लेकर जा रहा था थोड़ी दूर चलने के बाद भी जब उसका घर नहीं आया तो मैंने दोबारा से उस आदमी से कहा और कितने दूर है भाई तुमारा घर जिस पर उस आदमी ने अपने हाथों को एक और इशारा करते हुए कहा वो देखिए वो जो दिख रहा है ना वो मेरा घर है उस आदमी के इशारा किये गए जगा पर मैंने जब अपनी नजरे दोड़ाई तो हाँ मुझे जंगलों के बीच में एक घर दिखा जिसके बाहर एक लालटेन जल रहा था हम दोनों चल कर उस घर के करीब पहुँचे तो वहाँ पहुचते ही उस आदमी ने कहा डॉक्टर साब मेरे पिता जी अंदर ही है आप चलिए मैं थोड़ा आता हूँ इतना बोलकर वो आदमी जंगलों के भीतर चला गया खैर मुझे तो मरीच को देखना था मरीच के घर वालों को नहीं और अगर कोई ऐसा वैसा काम भी पड़ा तो वो आदमी बोलकर ही गया है कि वो अभी आ जाएगा मैं चल कर उस घर के अंदर गया तो उस घर में बस एक मुम्बत्ती जल रही थी उसकी दबीसी रोशनी को अंधेरे ने चारो तरफ से घेर रखा था गर के अंदर दाखिल होती ही मैं इधर उधर मरीश को ढूंडने लगा गर के एक कोने में एक खाट पर एक बुजुर्ग आदमी सोया हुँ दिखा मैं चल कर उस आदमी के करीब गया और उनसे बोला क्या बात है चाचा? क्या हुआ आपको? मेरे इतना बोलती ही उस आदमी ने आँख खोला और कहा अरे डॉक्टर साब आईए आईए बैठिये क्या बताओं क्या हुआ? उस बुजुर्ग आदमी के मुझे ये सुनकर मैं समझ गया कि अब ये मुझे अपनी बीमारियों का एक लंबा चोड़ा चिट्था सुनाएगा आगे उस बुजुर्ग आदमी ने कहा क्या आप मुझे ठीक कर पाएंगे? नहाप नहीं कर सकते साब मुझे ठीक जिस पर मैंने कहा अरे चाचा मुझे एक पर देखने तु दीजिये हुआ क्या है? इस पर उस बुजुर्ग आदमी ने कहा जैसी आपकी मर्जी डॉक्टर साब इतना बोलकर वो आदमी अपनी हाथ को मेरी तरव बढ़ा दिया फिर मैंने जैसी ही उस बुजुर्ग आदमी का हाथ पकड़ा तो मेरे होश उड़ गए और मेरा पूरा शरीर उपर से लेकर नीचे तक कापने लगा कि भला ये कैसे हो सकता है किसी भी जिन्दा इनसान का हाथ इतना ठंडा कैसे हो सकता है मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि ये मुम्किन नहीं है क्योंकि मैं एक डॉक्टर हूँ तो क्या ये इनसान नहीं बलकि भूत है मैं इतना डर चुका था कि मैंने एक जटके से उसका हाथ छोड़ दिया और वहाँ से जाने लगा दरवाजे पर पहुँच कर मैंने जब दोबारा उस बुजर्ग आदमी को देखने के लिए पीछे मुडा तो मैं जोर जोर से कापने लगा दरवाजे वो बुड़ा आदमी अब उस खाट पर नहीं था और नहीं उस पूरे घर में इतना सब देखने के बाद मेरी और हिम्मत नहीं हुई कि मैं वहाँ रुक सकूँ मैं भाग कर सीधे अपने कार के पास पहुँचा वहाँ पहुचकर फिर जब मैंने कार को स्टार्ट करने की कोशिश की तो कार एक बार में ही स्टार्ट हो गई जिसके बाद मैं सीधे अपने घर चला गया सुभा एक दो लोगों से पूछने पर पता चला कि आज से दो साल पहले उस आदमी की काफी तबियत खराब थी मगर उस समय जो डॉक्टर थे उन्होंने बिना पैसों के उनका इलाज नहीं किया जिस कारण उनकी मौत हो गई और अगर मैं उसकी मदद नहीं करने जाता तो वो भूत मुझे भी मार देता तो दोस्तों ये थी आज की कहानी अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो मैं आपका दोस्त आरियन जल्दी मिलूंका आपसे ऐसी ही एक कहानी के साथ झाल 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 झाल